आपके दोस्त आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हिना के फैरे हिना हमारे बालों को सिर्फ चमक ही नहीं देती है बलकि यह हमारे स्क्याप को भी पोशित करती है यह बालों को कलर देने के साथ साथ हमारे बालों को इतना कोशन देती है कि वे जहने से तो रुपते हैं ही साथ ही साथ चमकदार भी बनते हैं हिना का फेस पैक अगर हम हफते में एक ये दो बार लगाएं तो मानो बालों में जान सी आ जाती है अगर आप हिना का इस्तेमाल करते हैं तो आपको रुसी की प्रॉब्लम या फिर हैर लॉस की प्रॉब्लम से भी निजात मिल सकती हैं क्योंकि हिना में मौझूद anti-bacterial और anti-fungal good हमारे बालों को पोशन देने में बहुत जादा मददकार होते हैं तो आईए जानते हैं कुछ ऐसी beauty recipes जिनको घर बैटे आप बना सकते हैं और अपने बालों को और जादा खुबसूरत बना सकते हैं टिप नमबर वन और beauty recipe नमबर वन है अंडा, olive oil और हिना तीन चमच olive oil में एक चमच हिना powder और उसमें दो चमच अंडे का सफेद भाग मिलाकर एक paste तयार करें इस paste को अपने बालों में as a face pack लगाएं, आधा गंटा सूखने दे और उसके बाद गुंगुने पानी से अपने सर को साफ करें ऐसा करने से आपके बालों में बहुत अच्छी shine आएगी टिप नमबर दो है दही, नीमबू और हिना दही, नीमबू और हिना को बराबर मात्रा में या फिर एक-एक चमच मिक्स करके एक पैक तयार करें इस पैक को बालों में लगाएं और फिर थोड़ी दे सूखने के बाद धो दे ऐसा करने से आपके जो असमे से सफेथ होने वाले बाल हैं उस रोग से आपको निजात सरूर मिलेंगी टिप नमबर थ्री है हिना, ओलिव और विनेगर चार चमच हिना पाउडर में एक चमच विनेगर और एक चमच ओलिव और को मिक्स करें इसका एक पेस्ट बनाए और सर पर लगाएं कुछ देर तक ऐसे ही रहने दे और उसके बाद सर को धोली ऐसा करने से आपके बालों में चमच आएगी, सारी गंदिगी साफ हो जाएगी साथ ही साथ आपके बालों को अच्छा वाला पोशन भी मिलेगा टिप नमबर चार है सरसो का तेल और हिना सरसो के तेल को सबसे पहले गरब कर लें और उस गरब तेल में ताजे हिना के पीसे हुए पत्ते मिक्स करें और एक पैक तयार करें इस तेल को आप थोड़ा थंडा होने दें और रात को सोने से पहले अपने सर में अच्छी तरीके से मसाज करें ओवर नाइट इस तेल को ऐसे ही अपने सर पे काम करने दें सुबह उठने के बार इसे अच्छे शैंपू या कंडीशनर से धोले ऐसा करने से आपके बालों में जान आ जाएगी चमक आ जाएगी और आपके बाल और भी जादा सुन्दर दिखने लगेगी टिप नमबर फाइब है हिना, ब्लैक टी और तेल ताजे हिना के पत्तों को ब्लैक टी या फिर ग्रीन टी में राद भर भी वोग कर रखें सुवर उठने के बार इस पेस्ट के अंदर थोड़ा सा ओलिव ओल या फिर फेटा हुआ अंडा मिक्स कर ले और एक पैक तयार कर ले इसे अपने सर पर लगाए खुछ देर ऐसे ही रहने दे और उसके बाद इसे वाश कर ले ऐसा करने से आपके बालों में बहुत जादा तास्की आएगी साथ ही साथ सारी चिपचे पाहट भी दूर हो जाएगी और आपके बाल बहुत जादा चमकतार बन जाएगी सो फ्रेंड्स ये थी कुछ ऐसी ब्यूटी रेसिपी जिनका इस्तेमाल आप अपने बालों को और भी जादा सुन्दर बनाने के लिए घर बैठे कर सकते हैं मेरी ब्यूटी और हेलसे रिलेटीड वीडियोज को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राब दीजे